And today you will read synthesis in english grammar. Or in this chapter you will learn about complex sentence. Means आप सिंथेसिस के अंतर्गत कॉम्प्लेक्स सेंटेंस सीख रहे हो और कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में अब तक आपने noun clause and adjective clause सीख लिया है। आज जो आप सीखेंगे Adverb Clause, यानी आज का चैप्टर है आपका Adverb Clause. अब Adverb Clause किसके अंतर्गत आता है ये मैंने पहले भी बताया आपको, यानी कॉम्प्लेक्स सेंटेंस जो है किसके अंतर्गत आते हैं बच्चों, सबॉर्डिनेट क्लॉज के अंतर्गत ये आते हैं। तो सबॉर्डिनेट क्लॉज कितने प्रकार का होता है, पहली बात ये जाननी है, और दूसरी बात ये भी जाननी है कि ये कॉम्प्लेक्स सेंटेंस जो बनाए जाते हैं वो क्या होते हैं। तो आपको जब noun क्लॉज adjective clause समझाए थे उस समय आपको बताया था कि कॉम्प्लेक्स सेंटेंस क्या होते हैं, यानी कि दो या दो से अधिक सेंटेंसेस को मिलाकर हम क्या करते हैं, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस एक बना देते हैं। उसके अंतर्गत हम कोई एक कनेक्टिव वर्ड लगाते हैं जो अकॉर्डिंग टू सबॉर्डिनेट क्लॉज आपको जो बताए जा रहे हैं उनमें से कोई एक होता है। अब सबॉर्डिनेट क्लॉज में क्या रहता है, एक प्रिंसिपल क्लॉज रहता है और बाद बाकी सभी सबॉर्डिनेट क्लॉज रहते हैं। ये आपको ध्यान रखना है, क्या एक प्रिंसिपल क्लॉज रहेगा जो मेन होगा और बाद बाकी सभी सबॉर्डिनेट क्लॉज होंगे। अब सबॉर्डिनेट क्लॉज जो हैं आपके कितने प्रकार के हैं, यानी how many types of subordinate clause, how many types of subordinate clause. आपको पता होगा और आपको पता है यदि तो फटाफट से चैट बॉक्स में आप लिख डालिए how many types of subordinate clause. कितने प्रकार के होते हैं बच्चों, सभी को बताए जा चुके हैं। अब आपका दोबारा से समझ लीजिए, एज ए टेस्ट ही हो रहा है कि बीच बीच में आपसे वे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं हम जो आपको हम पहले बता चुके हैं। तो चैट बॉक्स में आपने अब तक लिख दिया है, क्या लिखा आपने कि सबॉर्डिनेट क्लॉज कितने प्रकार के होते हैं, सबॉर्डिनेट क्लॉज कितने प्रकार के होते हैं, थ्री टाइप्स के होते हैं। कितने प्रकार के बताए आपने, थ्री टाइप्स के बताए। अब कौन-कौन से टाइप के होते हैं, अब सेकंड क्वेश्चन आपका ये है, आपको ये बताना है कि ये जो क्लॉजेस होते हैं कितने प्रकार के होते हैं। तो ये कितने प्रकार के हैं, तीन प्रकार के हो गए। अब आपको दूसरा क्वेश्चन आपके लिए ये है, ये कौन-कौन से होते हैं। बहुत जल्दी से आप चैट बॉक्स पर लिख दीजिए, हम यहाँ लिख रहे हैं, मैच करिए, फिर आप कितना आपको मेमोरी में है। तो सबसे पहला आपको बताया था noun क्लॉज, सेकंड आपको बताया था adjective Clause और थर्ड है आपका Adverb Clause. क्लियर? आप भी अपना चेक कर लीजिए और अगर आपका सही है तो इसका मतलब समझ लीजिए कि आपने पिछले चैप्टर जितने भी पढ़े हुए हैं आपको अच्छे से ध्यान में है। और जिस किसी ने अभी तक noun क्लॉज और adjective Clause पिछले वीडियो में नहीं पढ़ी है तो उसको आप ज़रूर देखें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक भी दे देंगे हम आपको noun क्लॉज और adjective Clause की, और आपको पहले से पढ़ाया भी जा चुका है, इसलिए आप पिछली वीडियो में जाकर उसको भी देख सकते हैं। क्लियर है इतनी बात? दूसरी चीज़, आज जो आप पढ़ रहे हैं Adverb Clause पढ़ रहे हैं, इसके बारे में आपने ऑलरेडी जानकारी ले ली है। अब Adverb Clause क्या है इसके बारे में आपको जानना है। तो Adverb Clause के अंतर्गत भी आपको उसी तरीके के कनेक्टिव वर्ड यूज करने हैं। अब डिफरेंस क्या है, इसमें आपको कैटेगरी भी बताई गई है कि पर्टिकुलर वर्ड्स के लिए कौन-कौन से कनेक्टिव वर्ड आपको लगाने हैं। तो Adverb Clause क्या रहे आपके, वही चीज़ दो या दो से अधिक सिंपल सेंटेंसेस को मिलाकर एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाना by using these types of word. यानी ये जो वर्ड हैं इनके अंतर्गत कुछ कनेक्टिव्स दिए जाते हैं, उनके अकॉर्डिंग आपको इनका यूज करना है। अब Adverb Clause में कैसे वर्ड्स हैं, जैसे टाइम यानी कि समय। यदि टाइम के लिए वर्ड्स यूज किए जाते हैं तो जैसे टाइम का मतलब क्या हुआ, जब, तब, जब कभी भी। इसके अंतर्गत वर्ड्स कौन से होते हैं, जैसे व्हेन है, वेन एवर है, अनटिल है, टिल है। इसके वर्ड्स अभी आपको लिखाते भी हैं, अभी केवल आप ओरल जानकारी कर लीजिए। जैसे प्लेस, प्लेस का मतलब होता है स्थान। स्थान बताने के लिए भी इसमें वर्ड्स का यूज किया जाता है, जैसे वेयर है, वेयर एवर है। रीज़न, रीज़न मतलब कारण बताना, तो यहाँ पर कारण बताने के लिए जैसे बिकॉज वगैरह का यूज इसमें किया जाएगा। कंडीशन, कंडीशन का मतलब होता है शर्त बताना। शर्त बताने के लिए कौन-कौन से वर्ड्स हैं ये आपको अभी बताएंगे, जैसे इफ़ वगैरह है। और कंपैरिजन, तुलना अगर की जा रही है किसी चीज़ की तो तुलना के लिए किस प्रकार के वर्ड्स होंगे। देखिए तुलना क्या होती है, जैसे as as, so as, then etcetera, इस तरीके के वर्ड्स इसमें दिए जाते हैं।
आपने ये जो वर्ड्स हैं कंपैरिजन यानी डिग्री ऑफ कंपैरिजन आपको बताई जा चुकी है, तो डिग्री ऑफ कंपैरिजन के अंतर्गत इनका यूजेस हमने बहुत अच्छे से आपको सिखाया हुआ है, उसके बावजूद भी अभी भी आपको बताएंगे। नेक्स्ट है कंट्रास्ट। कंट्रास्ट मतलब है विरोध बताना, यानी कि जब हम दो चीज़ों का आपस में जब विरोध बताते हैं उनके लिए ये वर्ड्स का यूज किया जाता है। जैसे दो है, ऑल दो है। नेक्स्ट है रिजल्ट। रिजल्ट का मतलब होता है किसी का परिणाम बताना, यानी जब परिणाम बताने के लिए हम किसी वर्ड का यूज करते हैं तब पर मतलब उद्देश्य बताना, उद्देश्य बताने के लिए भी कुछ वर्ड्स इसमें यूज किए जाते हैं।
और इन वर्ड्स
और मैनर यानी कि तरीके बताने के लिए इसमें जो वर्ड्स यूज किए जाते हैं वो आपको अभी इंडिकेट पूरा कर रहे हैं। क्लियर है? जैसे फॉर टाइम, अभी आपने इकट्ठा सीख लिया, अब आप सेपरेट सेपरेट सीखिए। फॉर टाइम है, टाइम के लिए जो वर्ड्स यूज करेंगे आप कौन कौन से यूज करेंगे, और अपनी नोटबुक पर ये सारे रूल्स जो शुरू से अब तक बता रहे हैं आप नोट डाउन भी करेंगे और उसके अलावा सीखते भी चलोगे और लर्न भी करने हैं ये वर्ड्स कि adverb में कौन से हैं, adjective में कौन से हैं, कि noun में कौन से हैं। तो फॉर टाइम यानी कि समय के बारे में अगर जानकारी होती है सेंटेंस में तो आपको क्या वर्ड्स यूज़ करने से when, whenever, while, till, until, before, after और एज सून एज। तो इसके अंतर्गत यदि कोई सेंटेंस होता है तो आप कैसे बनाएंगे, जैसे एग्जाम्पल आपको हम दें, आप भी बनाते चलेंगे उस एग्जाम्पल को।
I waited for, जैसे
Ram Gopal, I waited till his arrival, यानी मैंने राम गोपाल का इंतज़ार किया। I waited till his arrival, मैंने उसका इंतज़ार उसके आने तक किया। अब इसको आपको क्या करना है, दोनों सेंटेंसेस को रीमेड कर कर एक सेंटेंस बनाना है। कोई भी वर्ड्स इनमें से आप यूज कर सकते हैं जो इसके सेंस को सही रखे। तो टिल माने क्या होता है, जब तक, अनटिल मीन्स होता है जब तक कि नहीं, व्हेन जब, व्हेनेवर जब कभी भी, वाइल जबकि, बिफोर पहले, आफ्टर बाद में, एज सुन एज जैसे कि। ये कुछ सेंटेंसेस हैं, वो सॉरी वर्ड्स हैं, इनका आपको यूज इन सेंटेंसेस सेंटेंस में करना है। कैसे करोगे? I waited for Ram Gopal, मैंने राम गोपाल का इंतज़ार किया। कब किया? जब तक कि वह न आ जाए। तो मैंने राम गोपाल का उसके आने तक इंतज़ार किया। अब यहाँ पर सेंटेंस में थोड़ी सी चेंजिंग भी आई। टिल हिज अराइवल की जगह क्या लिखोगे? टिल ही अराइव्ड। तो क्या बना sentence? I waited for Ram Gopal till he arrived. ठीक, I waited for Ram Gopal till he arrived, ये हो गया आपका सेंटेंस। नेक्स्ट आपका है आप, और हाँ अपना भी आप चेक कर लीजिए आपने कितना सही किया है। चैट पर कंटिन्यू आप बने रहिए और देखिए जहाँ आपकी ज़रूरत है कि आपको पहले सॉल्व करना है तो आप उसे सॉल्व ज़रूर किया करिए। नेक्स्ट है फॉर प्लेस। प्लेस बताने के लिए कौन-कौन से वर्ड्स यूज होते हैं? वेयर और वेयर एवर, माने जहाँ और जहाँ कहीं भी। इसके लिए आपको एक एग्जाम्पल दे रहे हैं, आप कैसे उसमें फिट करोगे इन किसी दोनों में से एक वर्ड को। जैसे एग्जाम्पल है आपका Nehru went to many place, Nehru went to many places, he was welcomed everywhere, he was welcomed everywhere. अब इसे कैसे बनाओगे? नेहरू का क्या किया, नेहरू बहुत स्थानों पर गए, ही वॉज वेलकम्ड एवरीवेयर, उनका प्रत्येक स्थान पर स्वागत हुआ। कैसे बोलोगे? नेहरू का प्रत्येक स्थान पर स्वागत हुआ जहाँ कहीं भी वो गए। अब क्या किया आपने, पीछे वाला सेंटेंस को आगे लिया, आगे वाला आपने पीछे किया और बीच में क्या आया, जहाँ कहीं भी। तो आप कैसे बोलोगे इसको, नेहरू, क्योंकि जो noun है वो तो आपको फर्स्ट नंबर पर ही लेना है, क्योंकि नेहरू का pronoun क्या है, ही। ही को आप आगे नहीं ले सकते क्योंकि सबसे पहले हम noun को ले, लेते हैं। तो Nehru was welcomed, Nehru was welcomed, कहाँ पर वेलकम किया गया उनका, जहाँ कहीं भी। तो जहाँ कहीं भी की english क्या बताइए आपको, wherever he, sorry, wherever he went, यानी जहाँ कहीं भी वो गए। क्लियर है इतना आपको? अब नेक्स्ट है फॉर रीजन। रीजन मतलब क्या है, कारण। अब कारण बताने के लिए कौन-कौन से वर्ड्स होते हैं, बिकॉज और सिंस। बिकॉज और सिंस दोनों का ही अर्थ कनेक्टिव के रूप में क्योंकि का होता है। यूज कैसे करेंगे आप, इसको आपको देखना है। जैसे कि एक सेंटेंस आपको हम दे रहे हैं कि he is weak, He is weak, full stop, I shall teach him. He is weak, I shall teach him. वह कमज़ोर है, मैं उसे पढ़ाऊँगा। क्या है? मैं, वह कमज़ोर है, मैं उसे पढ़ाऊँगा। अब इसको कैसे बनाना है आपको? मैं उसे पढ़ाऊँगा क्योंकि वह कमज़ोर है, क्योंकि आपके पास वर्ड्स लिमिटेड है, क्योंकि और कोई वर्ड आपके पास नहीं है। अगर आप सीधे सीधे बनाते हो तो क्या अर्थ होगा? वह कमज़ोर है, मैं उसे पढ़ाऊँगा, तो यहाँ क्या आ जाएगा? इसलिए। अब सो वर्ड आपके पास यहाँ नहीं है, इसलिए आपको क्या लगाना है? बिकॉज। कैसे बोलोगे? I shall teach him because he is weak. Clear है? I shall teach him because he is, क्या रहता है? कंडीशन। कंडीशन मतलब होता है शर्त बताना। अगर शर्त बताने के लिए वर्ड्स आते हैं तो उसके लिए इफ़ और अनलेस का यूज करते हैं। इफ़ मीन्स होता है यदि और यदि नहीं। तो इसका अगर एग्जाम्पल आपको देते हैं तो आप कैसे उसको रीमेक करोगे, कैसे बनाओगे? जैसे एग्जाम्पल है आपका, do not work too much, do not work too much, you will lose your health. ठीक, तो क्या रहा इसमें? Do not work too much, अधिक काम मत करो, you will lose your health, तुम्हारा स्वास्थ्य खो जाएगा। खो जाएगा मतलब खराब हो जाएगा। तो इसमें हमें इफ़ या अनलेस यूज करना है, तो कैसे बनाओगे? हम इसको अपनी लैंग्वेज में बनाते हैं। यदि तुम अधिक कार्य करते हो, आपको ये मालूम है इम्परेटिव है, इम्परेटिव में यू छिपी हुई अवस्था में रहता है, तो कैसे बोलेंगे? यदि तुम अधिक कार्य करते हो तो तुम्हारा स्वास्थ्य खराब हो जाएगा। तो do not work too much, अधिक काम मत करो, इसको हमने कैसे कन्वर्ट किया? इफ़ से किया, यानी if you work too much, comma करके you will lose your health.
ठीक है, if you work too much you will lose your health, यानी यदि तुमने अधिक कार्य किया तो तुम क्या होगे, अपने स्वास्थ्य को खो दोगे। क्लियर है? इस तरीके से ये सेंटेंस आपको बनाना है। नेक्स्ट है आपका कंपैरिजन, जैसा कि अभी हमने बताया भी था आपको। कंपैरिजन मतलब होता है तुलना करना। इसके अंतर्गत वर्ड्स होते हैं एज एज और सो एज और देन। अब एज एज, सो एज और देन मतलब आपको इसका यूज करना है, जैसे जैसे, यानी कि जैसे वैसे, यानी वह उतनी ही सुंदर है जितनी कि वह है, जितना उतना, इनके ये यूज होते हैं। सो एज नेगेटिव में यूज किया जाता है इन्हीं वर्ड्स में। देन अपेक्षा यानी कि तुलना करना। डिग्री ऑफ कंपैरिजन में भी ये चीज़ हमने आपको अच्छे से बता चुके हैं। अब आपको कैसे बनाना है ये सेंटेंस, ये सीखना है। एग्जाम्पल हो जैसे आपका कि Sarla is beautiful, Sita is equally beautiful. क्या अर्थ हुआ इसका? सरला इज ब्यूटीफुल, सरला सुंदर है। Sita is equally beautiful, Sita भी उतनी ही सुंदर है। तो कैसे आप इसको करोगे, यानी कि सरला उतनी ही सुंदर है जितनी कि सीता, दोनों का आपस में कंपेयर ही तो कर रहे हैं। तो आप कैसे बनाओगे इस सेंटेंस को कि सरला, क्योंकि यहाँ पर हमने सीता का कंपेयर किया है, सरला तो सुंदर है ही, सीता भी बराबर सुंदर है, तो हमने सीता को दूसरी लड़की जो है उसको हमने कंपेयर किया पहली से। तो हमेशा ध्यान रखना इस तरीके के सेंटेंस हो तो दूसरी लड़की को हम आगे रखेंगे। तो क्या बोलेंगे, सीता इज एज ब्यूटीफुल, क्योंकि तुलना अफर्मेटिव सेंस में हो रही है इसलिए एज एज लगाओगे, अगर नेगेटिव सेंस में होती तो सो एज लगाते। Sita is as beautiful as Sarla, Sita is as beautiful as Sarla. ये क्या है, पॉजिटिव डिग्री है। आपको मालूम पॉजिटिव डिग्री में ये वर्ड्स होते हैं यूज, एज एज, सो एज, और कंपैरेटिव डिग्री में देन का यूज होता है। अगर आपको इसके यूजेस समझ में ना भी आ रहे हो तो आप दोबारा से हमारी जो चैनल की लिंक है कंपैरेटिव डिग्री यानी डिग्री ऑफ कंपैरिजन आपको हमने सिखा दिया है, उसमें आप देख सकते हो, ठीक। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसकी डाल देंगे लिंक, जिससे कि आप उससे भी इसको चेक दोबारा से कर सकते हो। तो Sarla is beautiful, Sita is equally beautiful, तो क्या बना, Sita is as beautiful as Sarla. Clear है बच्चों? ध्यान दीजिए, देखिए डिग्री ऑफ कंपैरिजन चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने कॉपी पर अपनी कर भी लिया होगा। अगर आप वीडियो दोबारा नहीं भी देखते हैं तो आप अपनी कॉपी में जो रूल्स लिखे हैं उसको भी आप पढ़ सकते हो।
और फिर भी आपको समझने की आवश्यकता होती है तो आपको बार-बार कह रहे हैं, आप पिछले वीडियोस को अवश्य देखिए, चैप्टर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका कंट्रास्ट। कंट्रास्ट यानी विरोध बताना, इसके लिए दो और ऑल्दो और इवन if का प्रयोग करते हैं। तो कैसे इसका यूज करोगे, एग्जाम्पल से आप सीखते हैं। तो एग्जाम्पल क्या है इसका कंट्रास्ट के लिए, जैसे he is poor, he is poor, he is honest, वह गरीब है, वह ईमानदार है। He is poor, he is honest, वह गरीब है, वह ईमानदार है। अब इसको हमें जोड़ना है तो कैसे बोलेंगे, यद्यपि वह गरीब है फिर भी ईमानदार है। ध्यान दीजिए, दो या ऑल दो वर्ड अगर आप शुरू में लगाते हो तो बीच में जो फुल स्टॉप होता है उसका अर्थ होता है फिर भी, उसके लिए हम कॉमा का यूज करते हैं, येट का यूज वहाँ पर हम नहीं करेंगे। तो ये सेंटेंस क्या बन गया, although he is poor comma he is honest. Clear इतना? रिजल्ट बताना, रिजल्ट बताने के लिए यानी परिणाम बताने के लिए सो that का यूज करते हैं। सो और दैट, देखिए बीच में एक लॉन्ग डैश दिया है मैंने। लॉन्ग डैश का मतलब है एक सेंटेंस में सो आएगा, दूसरे सेंटेंस में दैट आएगा। इस सो का मतलब होता है बहुत अधिक और इस दैट का मतलब होता है कि। इसको हम इतना सेंस में भी सेंटेंस के अंदर यूज करते हैं। जैसे अगर कहें कि वह इतना बूढ़ा है कि चल नहीं सकता, और ध्यान देना जो दैट वाला सेंटेंस होता है वो नेगेटिव फॉर्म में ही होता है। आपने रिमूव टू सीखे हैं, उसमें आपने इस टाइप के सेंटेंसेस सॉल्व किए हुए हैं। तो सेंटेंस इसका जैसे होगा, कंट्रास्ट रिजल्ट में आपका है he was very poor, he was very poor, he could not buy this book. तो ही वॉज वेरी पुअर, वह बहुत गरीब था, वह इस किताब को नहीं खरीद सकता था। आपको मालूम है इस सो का आपने क्या बताया, बहुत अधिक का सेंस होगा और दूसरा सेंटेंस होगा हमारा निगेटिव होगा। तो हम कैसे बोलेंगे इसे, वह इतना गरीब था कि इस किताब को नहीं खरीद सकता। तो कैसे बोलेंगे, ही वॉज, वेरी को हटा देंगे, सो लगा देंगे, he was so poor that he could not buy this book. Clear है? अपना आप चेक करते रहिए, चैट करते रहिए लगातार और सेंटेंस को बनाते रहिए और अपना चेक भी कर लीजिए जिससे कि ये पता चले कि आपको कितना क्लियर होता चल रहा है। नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा पर्पस टाइप है। पर्पस बताने के लिए, पर्पस का मतलब होता है उद्देश्य बताना। इसमें भी so that, in order that और लीस्ट का प्रयोग किया जाता है। इसमें भी मैंने वर्ड इसलिए यूज किया, यहाँ पर भी सो that, यहाँ पर भी सो that, लेकिन डिफरेंस क्या है, इसके बीच में लॉन्ग डैश दिया है, इसका मतलब एक सेंटेंस में सो और दूसरे में दैट का यूज करते हैं, लेकिन यहाँ सो that शामिल में है इसलिए एक साथ यूज करना। और इस सो that का अर्थ होता है ताकि, इन ऑर्डर that का भी अर्थ होता है ताकि। ध्यान दीजिए, सो that और इन ऑर्डर that जब आप यूज करेंगे सेंटेंस में कोई भी हेल्पिंग verb दी हुई हो, लेकिन आपको मे या माइट यानी प्रेजेंट होगा मे, पास्ट में यूज करेंगे तो माइट का ही प्रयोग करना होगा। ये करेक्शन रूल में भी आते हैं। लीस्ट, लीस्ट का अर्थ होता है कहीं ऐसा ना हो, तो इसके संग हम जो है शुड का यूज करेंगे और कोई भी हेल्पिंग verb वगैरह लगी हो उसको हम हटा देंगे। कैसे बनाएंगे सेंटेंस को, जैसे walk carefully you may fall down, walk carefully you may fall down. कैसे बोलोगे इसको, सावधानी से चलो कहीं ऐसा ना हो कि तुम गिर जाओ। तो वॉक केयरफुली लीस्ट, क्या आपने बताया था, लीस्ट you, अब मैं जो हट-, लगा है उसको हटाकर आप क्या लगा दोगे, शुड फॉल डाउन। क्लियर है, walk carefully lest you should fall down. ऐसे ही इसके भी सेंटेंस अर्थ के अकॉर्डिंग जहाँ ताकि का अर्थ हो वहाँ ये बन जाएंगे। नेक्स्ट और लास्ट है हमारा एस, किसके लिए आएगा ये, ये हमारा मैनर्स के लिए है। किसके लिए है, मैनर के लिए। एज, एज का अर्थ होता है जैसे, तो जब तौर तरीके बताते हैं तो हम इसका यूज करते हैं। जैसे आपको इसका भी एक सेंटेंस बना दें, you have treated, you have treated me in a certain way, full stop, I will treat you in the same way. You have treated me in a certain way, जैसे तुमने मेरे संग व्यवहार किया है, I will treat you in the same way, मैं भी वैसा ही तुम्हारे साथ व्यवहार करूँगा, यानी जैसे का तैसा। तो ये क्या है, मैनर है। अब इस सेंटेंस को यदि आप बनाते हैं तो कैसे बनाएंगे कि I will treat you, I will treat you as you have treated, you have treated me. ये सेंटेंस आपका बन गया, क्लियर हो गया होगा अब तक। और दोबारा से भी वीडियो को आप देख सकते हो अगर आपको कहीं क्लियर ना हो तो। और इसके बाद एक एक्सरसाइज आपको देते हैं होमवर्क में, जो कि आपको सॉल्व करनी होगी, और नेक्स्ट वीडियो में आपको उस एक्सरसाइज को हम सॉल्व करा देंगे।